Hey guys, welcome to my channel Glam Up Beauty and Tips. आशा करती हूँ आप सभी अच्छे हैं, स्वस्थ हैं। तो गाइस, सबसे पहले मैं ये कहना चाहती हूँ कि आ, मेरा जो यूट्यूब का चैनल है ये वाला, किसी वजह से ये ओपन नहीं हो रहा है, एरर शो हो रहा है। मैं दूसरे ब्राउज़र से ट्राई करके आज ये वीडियो मैं अपलोड कर रही हूँ। तो I don't know फिर मैं कब ला पाऊँगी, क्योंकि मेरा जो यूट्यूब चैनल है वो टोटल एरर शो हो रहा है और मैं फ़िक्स नहीं कर पा रही हूँ बग को। तो गाइस उसके लिए सॉरी क्योंकि टू थ्री डेज़ गैप हो गया इस वजह से। तो I will sure make it sure कि ये जो बग है, ये जो एरर है शो हो रहा है, ये जल्दी से ठीक हो जाए। तो गाइस आज मैंने ये जॉर्जेट साड़ी पहना है। तो इस साड़ी को मैंने ये ब्यूटीफुल सा रानी कलर का एक सिल्क ब्लाउज़ के साथ पेयर अप किया है और इसको मैंने थोड़ा मॉडर्न वे में, ट्रेंडी वे में ड्रेप किया है अल्ट्रा लो वेस्ट पे। काइंडली बने रहे, पूरा एंड तक देखे वीडियो और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए गाइस स्टार्ट करती हूँ आज का वीडियो। तो ये बहुत ब्यूटीफुल सा एक बहुत ब्यूटीफुल सा एक येलो कलर का जॉर्जेट साड़ी है। दिन के जो फंक्शंस होते हैं या फिर दिन में पहनने के लिए परफेक्ट है, बिल्कुल लाइट वेट और बहुत सुंदर। तो इसको मैं लो वेस्ट पे पहले मैं पहनना स्टार्ट करूँगी, टक इन करना स्टार्ट करूँगी राइट साइड से। तो मैंने टक इन कर लिया और आज मैंने हेयर्स खुले रखे हैं with this beautiful neck piece, बिल्कुल इक्वल करके टक इन कर लें। और जो फॉल है, मैंने हील पहना है, जो फॉल है उसका ध्यान रखें कि एकदम फ्लोर लेंथ हो, ना कि छोटा और ना ही बड़ा। तो ये हो गया मेरा फर्स्ट टक इन। इसके बाद मैं पाल पल्लू वाला एरिया में बनाऊंगी, इसको अभी रफली ले लेंगे। और जो पल्लू वाला एरिया है उसको मुझको ज़्यादा रखना है क्योंकि जो पल्लू है मुझको आज ज़्यादा उसको लेंदी रखना है। थोड़ा ज़्यादा लेंदी रखने से हाइट भी अच्छी दिखती है। तो ये बॉर्डर मैंने ले लिया आज, और आज मैं पिनिंग नहीं करूँगी।
जो प्लीट्स है वहाँ मैं आज प्लिन जो पिन होता है मैं करती हूँ जो मेटल में, वो मैं नहीं करूँगी, वो डायरेक्ट मैं इसको आज कर रही हूँ प्लीटिंग। तो ये थोड़ा थोड़ा करके प्लीट बना ले। और येलो और रानी कलर का जो कॉम्बिनेशन है बहुत ब्राइट है, बहुत ब्राइट शो हो रहा है। दिन में भी ये बहुत ब्राइट लगेगा, अगर आप पहनोगे तो बहुत अच्छा दिखेगा। तो ये देखिए मैंने प्लीटिंग अपना कर लिया, वो डायरेक्ट प्लीटिंग किया है मैंने। तो इसको मुझको इक्वल करके फिर टक इन करना है। तो ये देखिए मैं इक्वल कर रही हूँ क्योंकि ये जॉर्जेट साड़ी है, बहुत इजीली इसका प्लीटिंग जो है वो हो जाएगा। और जो प्लीटिंग के बाद मुझको जो पिनिंग करना है वो पिनिंग भी मैं ऐसे कर रही हूँ आज बाहर से, ना कि अंदर करके मैं इसको टक इन नहीं करना है आज, इसको बाहर से ही पिन करना है। इससे जो प्लीट्स है वो अपने पोजीशन पे रहेगा और अच्छा दिखेगा। तो ये देखिए मैंने पिन अपना कर लिया और इसको मुझको अंदर नहीं डालना है आज टक इन करके, एकदम इक्वल कर ले और फिर टक इन करें। और जो बॉर्डर वाला एरिया है उसको भी खींच के सामने में ले आए। जो बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ होते हैं वो काफ़ी हद तक ऐसे स्टाइल में अपना साड़ी ड्रेपिंग करते हैं, तो मैं आज वैसा ही ट्राई किया। तो अभी इसको मुझको पल्लू का एरिया जो है ना वो बनाना है और फिर इसको जो बॉर्डर एरिया है उसको मुझको खींच के सामने में लेके आना है। तो छोटा छोटा करके जो प्लेट है पल्लू का वो बना ले और इक्वल कर ले। ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा ब्रॉड पल्लू नहीं होना चाहिए, जो प्लेट्स है बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं होना है, एकदम नैरो प्लीटेड ये वाला साड़ी ड्रेपिंग होगा। तो बिल्कुल नैरो प्लीटेड बनाएं और लेंथ अपना हिसाब से ले लें। और मुझको यहाँ पे आज लंबा पल्लू ही रखना है तो मैं उस हिसाब से आज पल्लू की सेटिंग करूँगी।
और जो बचा हुआ एरिया है साड़ी का, उसको मुझको ऐसे पिन कर लेना है। तो देखिए मैंने प्लीटिंग अपना कर लिया, फाइनल नैरो प्लीटेड किया है और इसको यहाँ पे एक मुझको पिन करना है ताकि ये अपनी जगह से खिसके ना, क्योंकि नैरो प्लीटेड है तो नैरो प्लीट्स बना के रखने के लिए ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है। थोड़ा एक पिनिंग कर ले छोटा सा तो ये अपनी जगह पे रह जाएगा। और जो बाकी वाला एरिया है उसको मुझको लेके एक और पिन करना है। तो ये हो गया कंप्लीट। और जो खुला जो हेयर्स है उसको सामने में लेके आए और बाकी जो शोल्डर वाला पिनिंग है वो कर ले। तो यह हो गया कंप्लीट। थोड़ा सा टक इन कर ले, अदरवाइज़ ये बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं दिखेगा, लूज़ है खुल जाएगा। तो कंप्लीट हो गया मेरा लुक। एक लाइक कर दीजिएगा अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो ये वाला ड्रेपिंग स्टाइल, और कमेंट में भी बताइएगा कैसा लगा, बिकॉज़ uh, मेरा जो यूट्यूब चैनल है वो ऑलरेडी एरर शो हो रहा है। I don't know कि मैं आप लोगों का रिप्लाई कर पाऊँगी या नहीं। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो आप कमेंट छोड़ दीजिएगा, तो मैं ट्राई करूँगी आप लोगों का कमेंट पढ़ के रिप्लाई करने का। तो ये देखिए गाइस, ये हो गया मेरा लुक कंप्लीट। एक बहुत ट्रेंडी वे में, स्टाइलिश वे में कंप्लीट हो गया पूरा साड़ी ड्रेपिंग। और ये जो मटेरियल है साड़ी का, ये भी बहुत अच्छा है। आई लव दिस मटेरियल, बहुत लाइट वेट होता है, पहनना भी इजी रहता है, स्टिफ नहीं होता है। तो ऐसे जॉर्जेट साड़ीज़ के साथ ये वाला ड्रेपिंग स्टाइल ज़रूर ट्राई करें। Thank you.